दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. आज संडे है और मैं हाजिर हूं sunday comment box लेकर के। दोस्तों, मछली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल जो Sundar Bihar channel के ऊपर कमेंट में आता है, हम कोशिश करते हैं उसी दिन जवाब देने के लिए। अगर कोई सवाल ऐसा है जिसमें समझाने के लिए हमें समय चाहिए तो उसको हम comment box में शामिल करते हैं ताकि हम अच्छा से समझा दें। दोस्तों, हम किसी का कमेंट नहीं छोड़ते हैं। उम्मीद करते हैं कि दोस्त आप लोग भी कमेंट करेंगे, हम कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी आपके कमेंट का जवाब देने के लिए। दोस्तों, अगर कोई कमेंट छूट जाएगा तो कोशिश करेंगे हम अगले संडे को जवाब देने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला कमेंट किनका है। पहला कमेंट है सोमनाथ बोस के तरफ से। लिखते हैं कि सुंदर भाई नमस्कार, अय्यर fish या सिंगड़ा fish का परफेक्ट चारा बताइए। देखिए सर, अय्यर machhli ka chara आपको एक बेहतरीन चारा जो है वो बताते हैं। आप क्या करेंगे, मुर्गी का जो लीवर होता है उसको ले लेंगे। थोड़ा सा ये बनाने में अजीब है सर, लेकिन बहुत बेहतरीन चारा है और बहुत बेहतरीन तरीके से शिकार होता है। तो ये आप टेंगड़ा मछली के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सिंघी मछली और स्नैक हेड के लिए भी ये चारा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो क्या करेंगे आप, मुर्गी का जो लीवर होता है उसको ले लीजिए और एक छोटा सा पीस लीजिएगा। लेने के बाद से आप क्या करेंगे, आधा कप मैदा, गेहूं का आटा नहीं, मैदा लीजिएगा। मैदा को ले लीजिएगा और क्या करेंगे, मैदा के अंदर इसको मिक्स कर दीजिएगा। तो मिक्स करने से पहले आप लीवर को क्या कीजिएगा, किसी चीज़ से उसको पीस दीजिएगा, बिल्कुल बारीक पीस दीजिएगा। पीसने के बाद से आप इसको मिक्स कीजिएगा आटे के अंदर और कोशिश कीजिएगा हल्का सा गर्म पानी उसमें डाल करके उसको गूंथने के लिए। जब गूंथने के बाद सब बेहतरीन बिल्कुल अच्छा से गूंथ लेंगे उसको, तो हल्का सा आप एकदम छोटा सा, यानी एक लहसुन जो है उसका आधा टुकड़ा, जो लहसुन को हम तोड़ते हैं तो उसमें बहुत सारा पार्ट निकलता है, तो एक टुकड़ा में से आधा टुकड़ा करके उसको भी आप मसल करके या पीस करके उस चारा के अंदर मिला लीजिएगा। और मिलाने के बाद से आप हुक में, छोटा हुक इस्तेमाल कीजिएगा। अगर आप शिकार कर रहे हैं अय्यर मछली का या टेंगड़ा मछली का शिकार कर रहे हैं या स्नैक हेड का शिकार कर रहे हैं तो मीडियम साइज का हुक इस्तेमाल कीजिएगा। और चारा को बिल्कुल गोल, हुक को पूरा ढक दीजिएगा बिल्कुल, और गोल इस्तेमाल कीजिएगा। तो इसमें क्या होगा कि कम से कम आधा किलो से ऊपर की मछली आपके शिकार में आएगी सर। तो उम्मीद करता हूँ सर इस तरीके से आप शिकार करेंगे। अगर और दोस्त आपको अगर शिकार मिलता है तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी चारा बना करके फ़ायदा उठाए। Thank you sir. अगला कमेंट है टिकेंद्र यादव की तरफ से। लिखते हैं कि बहुत बढ़िया टिप्स है सर, पर मैं ज़्यादा शिकार कर नहीं पा रहा हूँ। मतलब बोलते हैं कि टिप्स तो अच्छा है लेकिन ज़्यादा शिकार नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों ये वीडियो देखा था इन्होंने और देख करके ये शिकार करने की कोशिश किए। तो देखिए दोस्त, आप थोड़ा सा इसमें ट्रिक इस्तेमाल कीजिए। क्या कीजिए, अगर आपको कल शिकार करना है तो एक दिन पहले जिस जगह पर आप शिकार करना चाहते हैं वहाँ पर आप थोड़ा चराई डाल दें। चराई डालने के बाद से आप दूसरे दिन आए तो फिर चराई लेकर के आए। शिकार करने से पहले आप उस जगह पर थोड़ा सा चराई डाल दीजिए, बिल्कुल थोड़ा सा डालिएगा और शिकार कीजिए। थोड़ा समय के बाद फिर चराई डालिए और शिकार करते रहिए। इस तरह से एक बार में पूरा चराई नहीं डालिएगा, नहीं तो क्या होता है कि मछली चारा खा करके भाग जाएगी। हो सकता है कि आपने भी एक बार में पूरा चराई डाला हो और मछली भरपेट चारा खा के भाग गई हो। तो ये दो तरीका है, दोनों तरीका आजमाइए सर, आपके शिकार में बढ़ोतरी होगा। और उम्मीद करता हूँ सर शिकार आप ज़्यादा करेंगे तो अपने दोस्तों को भी वीडियो शेयर करेंगे। Thank you sir. अगला कमेंट है आशा भारती के तरफ से, लिखती हैं कि नाइस सर। इन्होंने एक वीडियो देखा है और ये हमारे बहुत पुराने व्यूअर हैं, इनको मैं बहुत बहुत शुक्रिया बोलूँगा, बहुत बहुत आपको thank you बोलूँगा। आप हमेशा हमारे वीडियो को देख करके रिप्लाई करती हैं, मैं आपको हमेशा धन्यवाद बोलूँगा। Thank you. उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे channel से जुड़े रहेंगे और हमारा हिम्मत और हौसला बढ़ेगा। हम कोशिश करेंगे हमेशा नया नया तरीका का वीडियो लाएँ ताकि हमारे व्यूअर लोगों को फ़ायदा हो। Thank you. अगला कमेंट है अहमद जफ़र की तरफ से, लिखते हैं कि सर मैं बोआल मछली पकड़ने जाता हूं लेकिन टेंगड़ा मछली परेशान करती है, कोई तरीका बताइए। देखिए सर, अगर टेंगड़ा मछली आपको परेशान करता है बोआल मछली के शिकार के लिए तो सबसे बेहतरीन चीज़ है मिर्गल मछली। मिर्गल मछली जो 100 ग्राम, 200 ग्राम या 300 ग्राम वज़न की होती है, वो मछली आप लीजिए, लेकर के उसको छोटा-छोटा टुकड़ा काटिए। काटने के बाद से आप क्या करेंगे, उसको हुक में लगा करके पानी में डालेंगे। इस तरह क्या होगा कि टेंगड़ा मछली जो होती है मिर्गल मछली के पास नहीं पहुंचती है, नहीं जाती है और आप बोआल मछली का आसानी से शिकार करेंगे। दूसरा तरीका यह है कि आप मेढक ले सकते हैं, मेढक को हुक में लगाइए और शिकार कर सकते हैं। तो ये दो तरीका है जो बोआल मछली के शिकार के लिए आसानी से शिकार होता है और टेंगड़ा मछली जो है परेशान नहीं करता है। तो उम्मीद करता हूँ सर इस तरीका से आप शिकार करेंगे। और भी बहुत सारा तरीका है जिससे छोटी-छोटी जो दूसरी मछली होती है सब परेशान नहीं करती है सब, लेकिन ये दो तरीका आपके लिए काफ़ी है। इसके अलावा बोआल मछली के शिकार के लिए हमारे channel पर एक और वीडियो है जो मुर्गी के आंत से शिकार करते हैं, लेकिन उसका ट्रिक अलग है। तो उम्मीद करता हूँ सर आप वो वीडियो देखेंगे हमारे channel के ऊपर और उस तरीका को आप इस्तेमाल करेंगे। ये तीन तरीका आप देखेंगे और शिकार करेंगे, टेंगड़ा मछली या दूसरी जो मछली है आपको परेशान नहीं करेगी, उसमें सिर्फ बोआल मछली आएगी। Okay, thank you sir. अगला कमेंट है अब्दुल रहमान की तरफ से, लिखते हैं कि सर, सर बहुत बेहतरीन वीडियो है, thank you sir. देखिए सर, आपको भी मैं शुक्रिया बोलना चाहूँगा। आपने हमें कहा था महुआ के बारे में, हमें याद है, मैं जल्द ही आपको कोरियर करूँगा। और हमारे जो व्यूअर हैं उनको भी मैं बताना चाहता हूं कि ये टेंगड़ा मछली का हमने चारा बनाया था और ये बहुत बेहतरीन चीज़ है। तो दोस्तों इस तरीक़ा से आप इस्तेमाल कीजिए और शिकार कीजिए और फ़ायदा होता है तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। अब्दुल रहमान साहब, हम आपको अगेन thank you बोलते हैं।
अगला कमेंट है मोहम्मद इरशाद की तरफ से, लिखते हैं कि ये चारा मैं बनाकर ले गया था, ये चारा पानी में घुल जाता है बहुत जल्दी, एक भी मछली नहीं आया। देखिए सर, चारा तेज़, अगर पानी का तेज़ बहाव है तो चारा घुल जाता है, तो इसको प्रॉब्लम दूर करने के लिए क्या करते हैं, आप छोटा-छोटा गोली के जैसा गोल गोल दाना बना लीजिए। बनाने के बाद से आप क्या करेंगे, एक बर्तन में पानी डालेंगे, डाल करके उसको गर्म करेंगे। जब पानी खौलने लगेगा, जब तेज़ी से पानी खौल रहा है, उसी टाइम आप जितना गोली बनाए हैं वो चारा जो आपने बनाया है खौलते हुए पानी के अंदर डाल दीजिए, सिर्फ 10 सेकंड के लिए। 10 सेकंड के बाद आप तुरंत उसको छान करके बाहर निकाल लेंगे और थोड़ा उसको हवा लगने के लिए छोड़ देंगे। चारा जो है, जो छान करके आपने रखा है, एक दूसरे में टच नहीं होना चाहिए, बल्कि अलग-अलग रहना चाहिए और थोड़ा उसको हवा लगने के लिए रख देना चाहिए। या अगर आपके घर में फ़ैन लगा हुआ है तो आप फ़ैन लगा दीजिए, पंखा चालू करके थोड़ा सा उसको ठंडा कर दीजिए। ठंडा करने के बाद से आप उसको वापस ले जाइए, पानी में डाल करके शिकार कीजिए। इस तरह से चारा आपका नहीं घुलेगा और बेहतरीन शिकार होता है सर। आप जो भी कार्प machhli ka chara है जिसको आप शिकार करना चाहते हैं, पानी में घुल जाता है, तो ये ट्रिक आजमाइए सर और इस तरीके से आप शिकार करेंगे और आपका चारा लंबा टिकेगा। Thank you sir. अगला कमेंट है शेख इब्बू के तरफ से, लिखते हैं कि थैंक यू सर, आपने मेरे पिछले सवाल का जवाब दिया। सर ये बोआल fish ज़्यादातर कहाँ रहती है? सर मैं नदी तालाब में जाता हूँ लेकिन ये मेरे से शिकार नहीं होती है, जालों में आ जाती है, बताइए सर। Thank you. इन्होंने पूछा है कि बोआल मछली कहाँ रहती है और किस तरीके से शिकार करें। देखिए सर, हम कुछ जगह लोकेशन बताएंगे आपको जहाँ पर बोआल मछली होती है सब, और आसानी से शिकार करने के लिए कुछ तरीका बताऊंगा कि इस तरीके से हम शिकार करेंगे। तो सबसे पहले हमें जानना होगा कि बोआल मछली रहती कहाँ पे है। नदी या तालाब में ऐसे जगह पर देखें जहाँ पर shaival हो, लेकिन कौन सा shaival? shaival भी बहुत प्रकार का होता है। ऐसा shaival जो बाल के तरह बारीक पतला होता है, ग्रीन कलर का होता है, उस जगह पे नहीं। दूसरे प्रकार का shaival होता है जिसमें पत्ती होता है, बिल्कुल जो घास झाड़ी होता है उस तरह से आप पानी के अंदर देखेंगे तो shaival जो पत्ती वाला shaival होता है उस तरह के shaival के आसपास में बोआल मछली होती है, क्योंकि वहाँ पर छोटी-छोटी मछली ज़्यादा होती है और shaival के वजह से भाग नहीं पाती है इधर-उधर, तो बोआल मछली आसानी से उसको शिकार करती है और खा लेती है। तो ऐसे जगह का चुनाव करें सर जहाँ पे shaival हो, इस तरह का जैसे मैंने बताया आपको, या जहाँ पे खरपतवार हो। तो खरपतवार के अंदर अगर, अगर आप हुक डालते हैं तो आपको शिकार करने में बहुत प्रॉब्लम हो सकता है। तो बोआल मछली को बाहर निकालने के लिए ट्रिक जानना चाहिए। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि जो पत्तीदार shaival होता है वहाँ पर आप हुक कैसे डालेंगे। आप देखेंगे जहाँ shaival के बीच में जहाँ जहाँ खाली जगह है, आप निशाना लगा करके उधर ही अपना हुक डालिए, लेकिन उसके साथ में चारा डालना ज़रूरी है। चारा क्या डालेंगे?
दोनों जगह पर खरपतवार है तो उसके अंदर से बोआल मछली को कैसे निकालना है और shaival है तो वहाँ शिकार करने के लिए आप दो तीन चीज़ डाल सकते हैं। एक तो हो गया आप नैन मछली या मृगल मछली को छोटा छोटा टुकड़ा काट करके shaival के अंदर डाल सकते हैं शिकार करने के लिए। दूसरा तरीका है आप मेढक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा तरीका है आप घोंघा का इस्तेमाल कर सकते हैं। चौथा तरीका है स्नैक हेड, जो garai मछली या बहुत से जगह सोल मछली उसको बोलते हैं, तो उसको आप ले लेंगे और उसके जो स्किन, जो उस उसके बॉडी के ऊपर जो स्किन होता है, जिसको हमारे भाषा में चोइया बोलते हैं या आप उसको खाल बोल सकते हैं, तो उसको आप क्या करेंगे, सफाई कर देंगे। उसको किसी चीज़ से रगड़ करके साफ़ कर देंगे। साफ़ करने के बाद से उसको कांटा में डालेंगे। कांटा में इस तरह से डालेंगे कि उसके बॉडी का जो सेंटर हिस्सा होता है उसके पीठ के ऊपर से डालेंगे और हुक बाहर निकाल देंगे और उस जगह पर डालेंगे जहाँ shaival आप जगह खाली छूटा हुआ है वहाँ पर डालेंगे। उसी तरीक़ा से अगर जहाँ खरपतवार है उसके थोड़ा अलग हट करके पंद्रह बीस कदम अलग हट करके आप क्या करेंगे, मछली जो होती है उसको छोटा छोटा बिल्कुल बारीक टुकड़ा कर देंगे। जैसे आलू का हम काट करके सब्जी बनाते हैं बिल्कुल बारीक पतला पतला, उस तरह से छोटा छोटा टुकड़ा काट देंगे। काटने के बाद से आप क्या करेंगे, थोड़ा सा आटा लेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा, और उसको गूंधेंगे नहीं। मछली का जो जो आपने छोटा छोटा पीस काट के रखा है खरपतवार के आसपास में आप लेके जाएंगे उसको और क्या करेंगे, आटा और मछली का जो टुकड़ा है मिला देंगे। मिलाने के बाद से उसको गूंधेंगे नहीं, सूखा हुआ ही थोड़ा थोड़ा खरपतवार से अलग आप जहाँ साफ जगह है वहाँ पर छीटेंगे। छीटने के बाद से क्या होगा, थोड़े देर के बाद बोआल मछली उसको उसका अट्रैक्ट पा करके, उसका सुगंध सुगंध पा करके बाहर निकलेगी और वहाँ पर आप चराई डाल दिए हैं। डालने के बाद से आप चारा डालिए हुक में लगा करके और आसानी से शिकार करेंगे। तो ये था बोआल मछली का शिकार करने का तरीका। और भी तरीका है सर, आप मुर्गी का आंत इस्तेमाल करेंगे, लेकिन ये दोनों जगह पर जहाँ बोआल मछली रहती है आपको इस ट्रिक को आजमाना पड़ेगा, ट्रिक को करना पड़ेगा। पहले आप थोड़ा सा चराई डालिए, डालने के बाद जहाँ shaival ज़्यादा है वहाँ पर चराई डालने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा चारा डालेंगे मछली पकड़ेगी। लेकिन जहाँ खरपतवार है मछली को बाहर निकालने के लिए जो मैं चराई बताया उस तरीक़ा से चराई बना करके पानी में डालिए और बोआल मछली जब बाहर निकलेगी तो आप शिकार करेंगे। ये था कुछ तरीका बोआल मछली के शिकार करने के लिए दोस्तों। इस तरीक़ा से आप शिकार कीजिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगने से मतलब नहीं है, पहले आपको शिकार होना चाहिए दोस्तों। अगर आपको शिकार होता है तो प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है आपसे, वापस आकर के हमारे channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठाएं। ओके दोस्तों, वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। Sundar Bihar देखने के लिए शुक्रिया, thank you.